Zener diode. कौन सा diode? Zener diode. Zener diode एक हाई डोपिंग वाला PN junction diode होता है। डोपिंग किसको बोला जाता है? इंप्योरिटी मिक्स करने को। जब आप पी टाइप या एन टाइप semiconductor बनाते हो तो उसमें इंप्योरिटी मिक्स करते हो, उसी को हम क्या बोलते हैं? डोपिंग। उस प्रोसेस का नाम क्या होता है? डोपिंग। तो जो zener diode है उसमें पी साइड और एन साइड इन दोनों में ही डोपिंग काफ़ी ज़्यादा होती है, और डोपिंग ज़्यादा होने की वजह से इसका जो ब्रेकडाउन Voltage होता है ना, रिवर्स बायस में जो ब्रेकडाउन Voltage हमने पढ़ा था, नॉर्मल डायोड के लिए तो होता है वो सेवन टू एट वोल्ट के आसपास, इसका टू थ्री वोल्ट पे ही ब्रेकडाउन Voltage आ जाता है। और आपको पता है भाई टू थ्री वोल्ट के ऊपर कोई भी डायोड है वो खराब नहीं होता, मतलब ये रिवर्स बायस में भी काम करेगा। नॉर्मल डायोड तो रिवर्स बायस कंडीशन में काम नहीं करता, क्योंकि उसके लिए जो ब्रेकडाउन Voltage है वो ज़्यादा रखा जाता है, उसमें डोपिंग कम करते हैं, और डोपिंग कम करने की वजह से उसका ब्रेकडाउन Voltage कहाँ पे चला जाता है? एट वोल्ट के आसपास। तो रिवर्स बायस कंडीशन में नॉर्मल डायोड काम ही नहीं करता, लेकिन zener diode करेगा। क्यों? क्योंकि zener diode के अंदर आपने हाईली इसको डोप कर रखा है, डोपिंग इसमें ज़्यादा कर रखी है, और ज़्यादा डोपिंग की वजह से क्या होगा, इसमें दोनों साइड में, पी साइड में और एन साइड में ज़्यादा चार्ज कैरियर्स होंगे। और जब आप इसको रिवर्स बायस में कनेक्ट करोगे तो आप क्या देखते हो कि, अ, टू से थ्री वोल्ट के आसपास ही इसका ब्रेकडाउन हो जाता है। ब्रेकडाउन का मतलब ये नहीं कि ये खराब हो गया, ब्रेकडाउन का मतलब होगा टू थ्री वोल्ट पे ही इसमें से कंडक्शन स्टार्ट हो जाता है, जो बैरियर है वो खत्म हो जाता है मतलब इसका। तो हम ये बोलेंगे कि जो zener diode है वो हाई डोपिंग वाला एक PN junction diode ही होता है, हाई डोपिंग होती है इसमें, डोपिंग क्या होगी इसमें, ज़्यादा होगी, ठीक है। इसको हमेशा किसी भी इलेक्ट्रिकल सर्किट में रिवर्स बायस कंडीशन में यूज़ किया जाता है। कौन सी कंडीशन में यूज़ करेंगे? रिवर्स बायस कंडीशन में यूज़ करेंगे। जो zener diode है उसका सिंबल देख लो, ये होता है, ऐसे ड्रॉ कर देता हूँ, ठीक है, ये पी साइड और ये एन साइड है। तो ये जो zener diode है इसको हमेशा रिवर्स बायस कंडीशन में यूज़ किया जाता है। तो ये देखो, रिवर्स बायस कंडीशन का मतलब है कि जैसे मान लो कि आपने इसको इस तरीके से कनेक्ट किया, ये एक zener diode है, तो ऊपर वाला साइड तो है एन और नीचे वाला साइड है पी। इसको रिवर्स बायस में कनेक्ट करने का मतलब है कि ऊपर वाला टर्मिनल हमेशा क्या रहेगा, पॉजिटिव, नीचे वाला नेगेटिव, ताकि ये पॉजिटिव एन से कनेक्ट हो जाए और नेगेटिव पी से कनेक्ट हो जाए। इसको रिवर्स बायस कंडीशन में यूज करना है। ये एक रेजिस्टेंस कनेक्ट करते हैं साथ में इसके, यहाँ पे एक लोड रेजिस्टेंस रहेगा जिसके अक्रॉस आपको आउटपुट मिलेगा। आउटपुट लेने के लिए हमेशा एक रेजिस्टेंस कनेक्ट किया जाता है जिसको क्या बोलते हैं, लोड रेजिस्टेंस, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे वो वाला इनपुट देंगे जो अभी हमें फिल्टर सर्किट से मिला था, कुछ इस टाइप का था ना ये भाई। फिल्टर सर्किट से आपको कैसा आउटपुट मिला था, इस टाइप का फ्लक्चुएटिंग Voltage मिला था। अभी ये हंड्रेड परसेंट डी सी तो नहीं है, लेकिन इसमें ये कह सकते हो कि इसमें डीसी ज़्यादा है और एसी बहुत कम है, क्योंकि डीसी ज़्यादा है तभी तो ये ऑलमोस्ट डीसी जैसा दिख रहा है, और एसी की भी कुछ प्रॉपर्टी इसमें, इसलिए थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट कर रहा है।
इसको एग्जैक्टली डीसी में कन्वर्ट करना है, तो इसका काम को, ये काम कौन करेगा, ये zener diode करेगा। अब ये किस तरीके से काम करता है इसकी प्रॉपर्टी समझो। अगर मैं इसका रिवर्स बायस कंडीशन में ग्राफ बनाऊं कि किस तरीके से रिवर्स बायस कंडीशन में Voltage अप्लाई करने से करंट चेंज होता है zener diode से, तो आप क्या देखते हो कि जब आप रिवर्स बायस कंडीशन में इस डायोड को यूज करोगे और अप्लाइड Voltage को बढ़ाते जाओगे, मान लो आपने इस zener diode को किसी सर्किट में कनेक्ट कर दिया, ये कोई सर्किट है, ठीक है, और इसमें आपने क्या किया, इसमें एक Voltage सोर्स के अक्रॉस इसको रिवर्स बायस में कनेक्ट कर दिया। रिवर्स बायस में कनेक्ट करने का मतलब क्या है, P को नेगेटिव से और N को पॉजिटिव से कनेक्ट कर दिया, ऐसे कनेक्ट कर दिया, और इस बैटरी का Voltage आप इंक्रीज करते जा रहे हो, तो आपको जो ग्राफ मिलेगा Voltage बढ़ने से करंट किस तरीके से चेंज होगा वो अपन यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। तो शुरुआत में क्या देखते हो, जब तक इस zener diode का ब्रेकडाउन नहीं होगा तब तक तो करंट मिलेगा ही नहीं, मतलब आप रिवर्स में Voltage बढ़ाते जाओगे, नेगेटिव Voltage बढ़ाते जा रहे हो, बढ़ाते जा रहे हो, लेकिन यहाँ तक तो आपने क्या देखा, ब्रेकडाउन Voltage तक इसमें से करंट फ्लो हुआ ही नहीं। लेकिन जैसे ही आप ब्रेकडाउन Voltage से ज़्यादा Voltage रखोगे, जैसे थ्री वोल्ट पे इसका ब्रेकडाउन हो गया, तो थ्री वोल्ट से ज़्यादा अगर Voltage बढ़ा देते हो यहाँ पे, तो उस कंडीशन में क्या होगा, एकदम से इसमें करंट इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, एकदम शार्प ग्राफ मिलेगा ये, ऐसे नहीं कि धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा होगा, एकदम से करंट बढ़ जाएगा इसमें से, मतलब ये कंडक्शन करना स्टार्ट कर देगा, एक तरह से स्विच ऑन हो गया एक तरह, ठीक है। रिवर्स बायस कंडीशन में पहले तो ऑफ था, लेकिन जैसे ही ब्रेकडाउन Voltage से हमने Voltage को एक्सीड किया तो Voltage बढ़ाते ही हमने क्या देखा, अचानक से ऑन हो गया, मतलब इसमें से करंट फ्लो होना स्टार्ट हो गया। इसका मतलब इसका जो ग्राफ हो एकदम शार्प ऐसा मिलेगा, एकदम से करंट बढ़ेगा इसमें, ठीक है। Zener diode की खास बात यह है कि थोड़ा सा Voltage बढ़ाने से ही इसमें एकदम से करंट बढ़ जाता है। एक चीज सोचो आप, अगर मैं थोड़ा सा ही Voltage चेंज करूंगा, डेल्टा वी मैंने थोड़ा सा चेंज किया, मतलब Voltage को थोड़ा सा चेंज किया, तो करंट एकदम से बढ़ जाएगा इसमें, करंट क्या होगा, तेजी से इंक्रीज होगा, और इसका जो रेजिस्टेंस होता है, zener diode का जो रेजिस्टेंस है वो घट जाता है। ये प्रॉपर्टी आप याद रखो। अगर मैं zener diode के क्रॉस Voltage को बढ़ाऊंगा तो इसमें से फ्लो होने वाला करंट एकदम से बढ़ेगा, और करंट कब बढ़ता है, जब रेजिस्टेंस कम होता है। तो हम क्या बोल सकते हैं कि zener diode के क्रॉस रिवर्स बायस कंडीशन में ब्रेकडाउन Voltage के बाद में अगर आप थोड़ा सा भी Voltage बढ़ाते हो तो करंट एकदम से बढ़ जाता है, और करंट बढ़ने का मतलब इसका रेजिस्टेंस कम हो जाता है। अगर मैं इसके क्रॉस Voltage को कम कर दूं, डेल्टा वी को कम कर दूंगा, तो करंट एकदम से घट जाएगा, उल्टा हो जाएगा, एकदम से घटेगा। ऐसा नहीं कि ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग धीरे धीरे बढ़ रहा होगा, धीरे धीरे घट रहा होगा, ऐसा नहीं है। आपने क्या देखा कि थोड़ा सा Voltage बढ़ाते ही एकदम से करंट इंक्रीज हो रहा है। तो zener diode की खास बात क्या है कि रिवर्स बायस कंडीशन में इसके क्रॉस अप्लाइड Voltage को अगर आप बढ़ाते हो तो करंट एकदम से बढ़ेगा और रेजिस्टेंस एकदम से घट जाएगा, और Voltage को अगर कम करोगे तो करंट भी कम होगा और रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा। मतलब zener diode का जो रेजिस्टेंस है वो अप्लाइड Voltage के ऊपर डिपेंड कर रहा है। नॉर्मली क्या होता है, एक रेजिस्टेंस है, उसके अक्रॉस एक Voltage सोर्स लगाओगे, Voltage की वैल्यू चेंज करोगे तो करंट चेंज होगा। लेकिन क्या रेजिस्टेंस चेंज होता है क्या? नहीं, रेजिस्टेंस हमेशा कांस्टेंट रहता है। लेकिन zener diode एक स्पेशल टाइप का डायोड है, इसमें क्या होगा, Voltage जब आप कम ज़्यादा करोगे तो करंट तो चेंज होगा ही, साथ में रेजिस्टेंस भी चेंज होता है। ठीक है, zener diode का जो रेजिस्टेंस होगा ना करंट के लिए, वो भी चेंज होता है। अब इस प्रॉपर्टी को हम यूज़ करते हैं एज ए Voltage रेगुलेटर। किस तरीके से यूज़ करोगे, अब इसको ध्यान से समझना। ये जो Voltage है, सपोज करो ये 5 वोल्ट से थोड़ा ऊपर जा रहा है, मतलब 7 वोल्ट तक चला जाता है, कभी 6 वोल्ट पे आता है, और लोएस्ट कितना होता है 5 वोल्ट। 5 टू 7 वोल्ट के बीच में ये चेंज हो रहा है, 5 टू 7 वोल्ट के बीच में कभी बढ़ता है कभी कम होता है, इस तरीके से चेंज हो रहा है। जैसे ही 5 वोल्ट इनपुट आया, 5 वोल्ट पे क्या होगा कि जो zener diode है, क्योंकि ये Voltage क्या है, कम है, कम Voltage पे करंट कम फ्लो होता है zener diode से, और उसका रेजिस्टेंस क्या होता है, हाई, तो इसका रेजिस्टेंस हाई रहेगा, हाई रेजिस्टेंस होगा, कम करंट फ्लो होगा, और दोनों का मल्टीप्लिकेशन, करंट और रेजिस्टेंस का मल्टीप्लिकेशन 4 वोल्ट के बराबर आ रहा होगा। 1 वोल्ट कहाँ चला गया, 1 वोल्ट ये खा रहा होगा बीच में। तो यहाँ पे 5 वोल्ट इनपुट में दिया, 1 वोल्ट तो ये खा गया, और बाकी का 4 वोल्ट यहाँ पे आउटपुट में मिल रहा है इस रेजिस्टेंस के क्रॉस। तो यहाँ पे आउटपुट क्या मिला अपन को, 4 वोल्ट मिला। ठीक है, 4 वोल्ट का आउटपुट मिल रहा है। ग्राफ ड्रॉ करेंगे अभी इसके लिए। फिर मान लो कि 5 वोल्ट से Voltage बढ़ के 6 वोल्ट हो गया। अब क्या होगा, 6 वोल्ट जैसे ही Voltage बढ़ेगा, हमको पता है Voltage बढ़ने पे करंट बढ़ता है zener diode से और उसका रेजिस्टेंस कम हो जाता है। तो पहले जितना रेजिस्टेंस था, क्या उससे अब रेजिस्टेंस थोड़ा सा डिक्रीज होगा, क्योंकि Voltage बढ़ा दिया। देखो यहाँ पे जैसे ही 6 वोल्ट आपने इनपुट में दिया तो 6 वोल्ट Voltage अप्लाई करते ही zener diode का रेजिस्टेंस डिक्रीज हो गया। अब करंट तो इसमें से ज़्यादा फ्लो होगा, क्योंकि 6 वोल्ट से अब करंट फ्लो होगा। पहले 5 वोल्ट की वजह से करंट आ रहा था, अब 6 वोल्ट की वजह से करंट आएगा तो वो थोड़ा ज़्यादा होगा। लेकिन करंट बढ़ गया है, लेकिन इसका रेजिस्टेंस तो कम हो गया ना। तो दोनों का मल्टीप्लिकेशन, करंट और रेजिस्टेंस का मल्टीप्लिकेशन ही क्या होता है, Voltage होता है। तो यहाँ पे पहले करंट कम था, रेजिस्टेंस ज़्यादा था, तो दोनों का मल्टीप्लिकेशन कितना आ रहा था, 4 वोल्ट। अभी क्या हो गया, करंट बढ़ गया लेकिन रेजिस्टेंस घट गया इसका, दोनों का मल्टीप्लिकेशन अब भी कितना आ गया, 4 वोल्ट आ गया। तो अभी भी आपको आउटपुट 4 वोल्ट मिलेगा। फिर आपने इस इनपुट Voltage को और ज़्यादा बढ़ा दिया, 7 वोल्ट कर दिया। Voltage और ज़्यादा बढ़ेगा तो करंट और ज़्यादा बढ़ेगा इसके अंदर से, क्योंकि इसका रेजिस्टेंस कम हो जाएगा। तो जितना आप इनपुट Voltage बढ़ाओगे इसका रेजिस्टेंस कम होता जाएगा, और दोनों का मल्टीप्लिकेशन, रेजिस्टेंस और करंट जो इसमें से पास होगा वो कांस्टेंट रहेगा। मतलब इसमें zener diode में क्या हो रहा है, एक चीज़ बढ़ रही है और एक चीज़ कम हो रही है। इसमें जब करंट इंक्रीज कर रहे हो तो इसका रेजिस्टेंस घट जाएगा, और जब इसमें से करंट आप डिक्रीज करोगे तो इसका रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा। मल्टीप्लिकेशन दोनों का सेम ही रहता है, इसलिए इसको as a voltage regulator use किया जाता है। कांस्टेंट Voltage प्रोड्यूस करने के लिए इसको यूज़ करते हैं। तो ये जैसे मैंने 4 वोल्ट का एक zener diode लगाया है, तो ये मतलब 4 वोल्ट पे रेगुलेट करेगा। ये डोपिंग के ऊपर डिपेंड करता है कि ये 4 वोल्ट Voltage रेगुलेट करेगा या 5 वोल्ट करेगा या 6 वोल्ट करेगा या 2 वोल्ट करेगा, वो डिपेंड करेगा कि कितनी डोपिंग आप कर रहे हो, उसी के ऊपर ये डिपेंड करता है।
तो zener diode को क्या काम में लिया जाता है? एज ए वोल्टेज रेगुलेटर। आपको देखो इस पे ज़्यादातर तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि zener diode कौन से बायसिंग में यूज़ किया जाता है, तो ये हमेशा रिवर्स बायस कंडीशन में यूज़ किया जाएगा। कैसे यूज़ किया जाएगा? रिवर्स बायस कंडीशन में। पहली बात तो ये याद रखेंगे। दूसरी बात, zener diode का यूज क्या है, तो इसको हम as a voltage regulator use करते हैं। अगर हमें फ्लक्चुएटिंग वोल्टेज मिल रहा है तो उसको एग्जैक्ट प्योर डीसी में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? Zener diode यूज़ करते हैं। अगर मैं इसकी आपको प्रैक्टिकल एप्लीकेशन बताऊं तो आपने देखा होगा कि जो मोबाइल का जो चार्जर होता है, अपना जो मोबाइल का चार्जर है, ये सपोज करो मोबाइल का चार्जर है, इसको इनपुट में आप क्या देते हो? इनपुट वोल्टेज कौन सा होता है? एसी होता है। आउटपुट वोल्टेज क्या मिलता है आपको? डीसी मिलता है, five volt DC, five volt DC मिलेगा। इनपुट तो दिया था 220 वोल्ट एसी, ठीक है, 220 वोल्ट एसी दिया, लेकिन आउटपुट क्या मिला? 5 वोल्ट डीसी मिला। कैसे भाई? इसमें क्या क्या चीज़ें कनेक्ट करी होंगी आपने, सोचो। इसमें, इसमें एक तो लगा होगा ट्रांसफार्मर पहले। ट्रांसफार्मर का काम क्या होता है? हाई वोल्टेज को पहले लो वोल्टेज में कन्वर्ट करना। उसके बाद में आपने लगाया होगा इसमें रेक्टिफायर, उसके बाद में आपने लगाया होगा इसमें फिल्टर, और उसके बाद में क्या लगा होगा? Zener diode. तब जाके एग्जैक्ट आपको 5 वोल्ट डीसी से मिलती है। जो आपको मोबाइल का चार्जर होता है ना इतना सा, उसको कभी क-, अगर कोई पुराना डायोड हो, पुराना चार्जर हो तो उसको आप खोल के देखना, उसको ओपन करके देखना कि उसमें आपको ये सारी चीज़ें दिखेंगी। एक छोटा सा ट्रांसफार्मर दिखेगा, छोटा सा एक रेक्टेंगल टाइप का एक छोटा सा डिवाइस होता है ट्रांसफार्मर, एक ट्रांसफार्मर होगा। और ये जो डायोड वगैरह होते हैं ये बहुत छोटे छोटे कंपोनेंट्स होते हैं, एक एक सेंटीमीटर लेंथ के कंपोनेंट होंगे, तो ये भी कनेक्टेड होंगे, ठीक है। तो ये रेक्टिफाइड सर्किट बनाने के लिए नॉर्मल डायोड यूज़ करते हैं, तो वो डायोड कनेक्टेड दिखेंगे। फिर zener diode भी उसमें लगा होगा, छोटा सा एक डायोड और होता है zener diode, वो भी कनेक्टेड होता है उसमें। और क्या कनेक्ट होगा? एक कैपेसिटर और लगा होगा, ऐसे सिलेंड्रिकल कैपेसिटर देखा है क्या कभी? एक सिलेंड्रिकल सा एक कैपेसिटर और उसमें कनेक्ट होता है सर्किट के ऊपर। ये सारी चीज़ें उसमें कनेक्ट होती है, तब जाके ये डीसी आउटपुट आपको मिल पाता है। तो ये प्रैक्टिकल एप्लीकेशन हो गई एक तरह से।